चेक करेंगे तो इस वक्त क्या है आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, और अगर इन्होंने आपको कोई कमिटमेंट दिया है, आज की रीडिंग में स्पेशल इसी पर कर रही हूँ कि अगर इन्होंने कोई भी आपको कमिटमेंट दिया है, कोई भी आपसे प्रॉमिस किया है, चाहे वो प्रॉमिस आपसे शादी का हो, चाहे ज़िंदगी भर एक दूसरे के साथ हम रहेंगे वाला हो, या फिर कोई other type of commitments, promises, तो क्या आपका जो पर्सन जिसके लिए आप इस रीडिंग को देख रहे हैं, क्या वो अपना वादा आपसे निभाएगा, या वो जो इस समय की कंडीशन है कि मतलब जैसे कि लाइक अगर आप नो कांटेक्ट में हैं तो क्या यही चीज़ें चलती रहेंगी या फिर कुछ ठीक भी होगा आपके रिश्ते में? क्या निभाएंगे वो अपना वादा आपका जो उन्होंने किया है शादी का, या फिर जो भी लाइक है ना, या फैमिली अगर बीच में आ रही है तो क्या फैमिली से बात करेंगे आपके और अपने रिश्ते को लेकर, मतलब क्या कुछ होने वाला है आगे जाके, तो इस चीज़ को चेक करने वाले हो। तो भाई देख लेते हैं और नाम ले लीजिएगा आप अपने पर्सन का, और अगर आपको पता है अपना मून साइन, अपने पर्सन का चंद्र राशि, तो आप उस बेस पर देख सकते हो कि मैं राशि बताऊंगी इसके अंदर। और अगर आपको नहीं पता है मून साइन चंद्र राशि, तो फिर आप नेम राशि से देख सकते हैं। मतलब आपके जो पार्टनर है ना, उनके लेटर का फर्स्ट, उनके नाम का फर्स्ट लेटर आप उससे देख सकते हो। तो चलिए भाई देख लेते हैं क्या है। पहले तो देखेंगे कि उनकी current energies क्या है। तो वर्ड का कार्ड आया हुआ है, राशियाँ बताते चलती हूँ। मुझे तो यहाँ पर सबसे पहले शादी को ही लेकर कमिटमेंट दिखाई दे रहा है कि इन्होंने आपको शादी को लेकर वादा किया था, रिश्ता आपका चाहे कोई भी हो, लेकिन इस वक्त मेरे को जो एनर्जीज आई हुई है वो यहाँ पर शादी की एनर्जीज मुझे आई हुई है। और इन्होंने ना आपको बोला था जब आपके साथ एक कांटेक्ट में आए थे या जब आपके साथ इनकी बातचीत हुई थी, तब इन्होंने आपको बोला था कि भाई हम तुम जो है वो शादी करेंगे, या फिर मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ या चाहता हूँ, जो भी है आपके पर्सन, क्योंकि यहाँ पर मेल फीमेल कोई भी देख सकते हैं। तो ये एनर्जीज यहाँ पर आ रही है सबसे पहला। लेकिन क्या हुआ भाई, हुआ तो यहाँ पर जो दिख रहा है वो यहाँ पर इश्यूज दिखने लगे मेरे को, क्योंकि फर्स्ट कार्ड में जो एनर्जीज आ रही है उस एनर्जीज के अकॉर्डिंग तो आपके पर्सन की फीलिंग्स तो दिख रही है मुझे आपको लेकर, चाहत उनके दिल में दिख रही है आपको लेकर कि उनके दिल में चाहत है आपको लेकर, और काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिख रहे हैं मुझे आपके जो पार्टनर है वो आपको लेकर बहुत ज़्यादा उनकी एनर्जीज़ भी इस समय पॉजिटिव है, लेकिन बहुत दुखी दिख रहे हैं मुझे। क्यों ऐसा लग रहा है कि बहुत सैड है और बहुत ज़्यादा परेशान है किसी बात को लेकर, बहुत ज़्यादा मेंटली, मतलब एक तरीके से मेंटली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, किसी भी बात को नहीं ना तो सही से सोच पा रहे हैं ना ही समझ पा रहे हैं, बल्कि बहुत ज़्यादा उदास बैठे हुए हैं, ये चीज़ दिख रही है। दूसरा ना आपके पर्सन ना इस समय ना मतलब कहीं ना कहीं उनको क्या हो रहा है ना कि वो बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं ना, तो काफ़ी ज़्यादा उनको करियर में या फिर कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम, कुछ करियर में या फिर कुछ हेल्थ इश्यूज भी आ रहे हैं, ये चीज़ यहाँ दिखाई दे रही है। क्योंकि मेरे ख्याल में जहाँ तक मैं इस ऊर्जा को देख रही हूँ ना, तो क्या हो रहा है ना कि आपके रिलेशनशिप में आपके पार्टनर की जो फैमिली है या जो मतलब थर्ड पार्टी जो इशू आ रहा है ना, वो कहीं ना कहीं आपके रिलेशनशिप को अभी राजी नहीं हो रही है, जिससे ना आपका पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान है। वो आपके साथ तो अपनी फीलिंग को, भावनाओं को इतना शेयर नहीं कर रहे हैं, आपको वो लगातार हो सकता है कि यही बोल रहे हो, दो बातें हो सकता है कि बोल रहे हो कार्ड के अकॉर्डिंग, या तो ये बोल रहे हो कि मैं संभाल लूँगी, या फिर वो आपको डायरेक्टली मना कर रहे हैं। क्योंकि जो एनर्जीज यहाँ पर दिख रही है ना डायरेक्टली मना करने वाली, वो आपको डायरेक्टली इसलिए मना कर रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर वो बहुत कोशिश कर रहे हैं। आपको सामने से इसलिए मना कर रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं उनको ये लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा, अगर वो आपको हाँ हाँ बोलते रहे और अगर पीछे से किसी ने फैमिली ने साथ नहीं दिया, सपोर्ट नहीं किया, उनकी कोई बात नहीं सुनी, तो फिर वो आपको क्या आंसर देंगे। और वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को लेकर ना बहुत ही ज़्यादा अंदर से परेशान है। तो ये चीज़ यहाँ पर मुझे दिख रही है। और इस वजह से क्या हो रहा है ना कि करियर को लेकर भी ना उनको बहुत लॉसेज हो रहे हैं और मन नहीं लगना, और फैमिली से भी ना आपके पर्सन बात नहीं कर रहे हैं, ये चीज़ मुझे दिख रही है। फैमिली है या फिर थर्ड पार्टी है ना, तो चुप से रहने लग गए हैं आपके पर्सन, साइलेंस हो गए हैं। अब यहाँ पर भी आप देखो, हो सकता है कि आपके दोनों के बीच में ना कोई क्वीन ऑफ सोर्ड्स भी हो जो बहुत ज़्यादा मतलब आपके रिलेशनशिप में इफेक्ट डाल रही है। अभी यहाँ पर कप्स है ना, तो अब आपके पर्सन जो है ना वो बहुत ज़्यादा आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। अब उनके मैनिफेस्ट करने से क्या हो रहा होगा मैं यहाँ पर बता देती हूँ आपको, क्योंकि वो ना दिन रात आप ही के बारे में सोच रहे हैं, हर वक्त उनके दिमाग में समझ लो आप चल रहे हो और मतलब कुछ नहीं चल रहा है। तो ना ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। तो उसी चीज़ ना मैं यहाँ पर कहीं कहीं तो मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके पर्सन ना अपना वादा निभाने की ना पूरी तरीके से तैयारी कर रहे हैं, ये चीज़ मुझे दिख रही है। और ना आपके पर्सन हो सकता है कि एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग मैं देख रही हूँ कि कुछ गलत फहमियाँ भी आप लोग के बीच में हो गई हैं इन this जो ड्यूरिंग टाइम है, उस टाइम ऑफ पीरियड में कुछ गलत फहमियाँ, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि बहुत ज़्यादा आपको ना मतलब एक तरीके से दूर कर रही है और उस वजह से इन्होंने आपको ब्लॉक भी कर दिया है और वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है। लेकिन ना ब्लॉक उन्होंने कर दिया है आपको और साइलेंस भी हो चुके हैं, बिल्कुल बात नहीं कर रहे हैं, ऐसा भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। लेकिन देखो उनकी जो एनर्जीज आ रही इतना ज़्यादा ना मतलब आपके पर्सन इतना ज़्यादा स्पिरिचुअल हो गए हैं इस टाइम ऑफ पीरियड में गाइस, वो हर वक्त वो ना ईश्वर से प्रार्थना करते रहते हैं। आप इस कार्ड को देखो कि एक पर्सन है और वो इतना इमोशनली है, इतना इमोशनल है और इतना ज़्यादा वो उसको आपका अपना पर्सन मिस कर रहा है, उसको याद कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा ना, जबकि उनके सामने बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिनसे वो अपनी लाइफ में एक अच्छा नया मोड़ ला सकते हैं। हो सकता है कि फैमिली उनका रिश्ता किसी और जगह करा रही हो या फिर फैमिली का बर्डन हो जिससे वो मतलब बर्डन की वजह से हो सकता है कि वो अपनी लाइफ में उनको बोला जा रहा हो कि तुम अपनी लाइफ अलग तरीके से सेट करो, लेकिन उनके सामने इतने ऑप्शन होने के बाद भी ना वो किसी के साथ नहीं खुश है। वो सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोच रहे हैं। अगर आपका नो कांटेक्ट है ना और पिछले काफ़ी दिनों से महीनों से आपने बात नहीं की है ना, तो आप ये समझ लो कि आपका पर्सन हर टाइम हर वक्त उसको ना सिर्फ और सिर्फ आपकी याद आती रहती है और वो सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोचते रहते हैं। उनको ना बहुत ज़्यादा फील होता है कि उन्होंने, क्योंकि कहीं कहीं मेरे को ऐसा दिख रहा है कि उन्होंने ना आपको बहुत ज़्यादा मतलब आपके साथ मिसबिहेव किया और बहुत ज़्यादा आपके साथ ना ऐसा रूडली बोला, जिससे ना उनको बहुत मतलब एक फ़ील होता है ना कि हाँ मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था या मुझे इस तरीके से बिहेवियर नहीं करना चाहिए था। तो ना ये सारी चीज़ें भी ना आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा हर्ट कर रही हैं, अंदर ही अंदर एकदम काफ़ी ज़्यादा हर्ट हो रहे हैं आपके पर्सन, और वो अपनी फीलिंग को ना इतना ज़्यादा किसी के साथ ना गाइस शेयर भी नहीं कर पा रहे हैं। तो जब शेयर भी नहीं कर पा रहे हैं और अंदर अंदर हर्ट हो रहे हैं ना, तो वो बिल्कुल शांत होकर बैठ गए और ना मतलब ऐसे में ना ये यूनिवर्स को मतलब याद कर रहे हैं, ईश्वर से कह रहे हैं, गॉड को प्रार्थना कर रहे हैं कि हे ईश्वर, हे यूनिवर्स, की कुछ ऐसा हो जाए जो वो आपका साथ आप मिल जाए या आप उनके साथ आ जाओ, हर वक्त एक दूसरे के साथ आप रहो। क्योंकि पहले मैं देख रही हूँ ना गाइज, तो आप और आपका पार्टनर हर वक्त एक दूसरे के साथ दिखाई दे रहे हो, हर टाइम कॉल पर बात करना, बल्कि आप लोग ना एक दूसरे की मतलब जैसे प्रॉब्लम कुछ हो जाती थी, उनको कोई प्रॉब्लम हुई या उनको कोई ऐसी परेशानी हुई तो आप सॉल्व करते थे, आप उनको हेल्प करते थे। और अगर आपको कोई भी ऐसी चीज़ होती थी, कोई परेशानी है या कोई प्रॉब्लम, कोई इश्यूज़ आ रहे ना, तो आप उनको बोल देते थे कि मेरे ये चीज़ हो रही है, वो चीज़ हो रही ना, तो वो एकदम अवेलेबल हो जाते थे। मतलब इतना ज़्यादा आप लोगों में ना मुझे यहाँ पर इतनी अच्छी बॉन्डिंग दिख रही है। और जैसे होता है ना कि सडन ही सारी चीज़ें चेंज हो जाना, सडन ही ब्लॉक कर दिया इन्होंने, क्योंकि अभी भी मतलब यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि आपका जो पर्सन है ना, वो अभी भी कार्ड के अकॉर्डिंग वो आपका ही अपनी ज़िंदगी में लेकर आना चाहते हैं। और यहाँ पर देखो बॉटम ऑफ the card कितना ज़्यादा पावरफुल है। यहाँ पर ना एक पर्सन है जिसने अपने पार्टनर से वादा किया था एक दिन पहले, है ना, कि मैं तुम्हारा साथ दूंगा या मैं तुम्हारा साथ दूंगी, हर कीमत पर, हर उसमें मुश्किल में, सब में तुम्हारा साथ दूंगा। लेकिन वो इंसान ने बीच में किसी के कहने से या मिसअंडरस्टैंडिंग या थर्ड पार्टी के बर्डन से ना उसने एकदम से रिलेशनशिप डिस्टर्ब कर लिया और बहुत ही ज़्यादा दूरियां आ गई। लेकिन वही इंसान ने इतना ज़्यादा मतलब एफर्ट्स किए, इतना ज़्यादा मतलब कोशिश की कि उसने अपनी मंजिल जो है ना वो यहाँ पर पा ली। तो आप ये समझो कि बहुत ही गुड साइन है बॉटम ऑफ the card में, जो कि ये कह रहा है कि आपका पर्सन हर कीमत पर अपना वादा जो है वो निभाएंगे और कुछ भी हो जाए, अगर वो चले भी गए हैं आपके लाइफ से तो वो लौट आएंगे पूरी तरीके से। और यहाँ पर आप देख ही रहे हो नौका में सवार है एक इंसान, एक पर्सन, और उसने कितने अच्छे से मतलब सब चीज़ें स्टेबल की हैं, सारी चीज़ें उसने जो है ना वो ठीक तरीके से की है और ना नौका को लेके जा रहा है। तो मतलब एक बहुत अच्छा गुड साइन आप ये समझ लो आपके रिश्ते में अगर ये कार्ड है और ये एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट कर रही है तो बहुत ही गुड साइन है। और ये मतलब आप ये समझ लो कि इसमें ये पूरी तरीके से यूनिवर्स का सपोर्ट है, है ना। क्योंकि कभी कभी क्या होता है ना कि भगवान खुद ही रास्ता बना देते हैं, ईश्वर खुद ही रास्ता बना देते हैं, है ना। तो ये चीज़ यहाँ पर मुझे बहुत ही अच्छी दिख रही है। और देखिए इसके नीचे कौन सा कार्ड निकल कर आया है, स्ट्रेंथ का कार्ड। अभी ये स्ट्रेंथ का कार्ड बहुत ही मजबूत स्ट्रॉन्ग साइन को है, क्योंकि जब ईश्वर आपका साथ दे रहे हैं और परमात्मा आपको मिला रहे हैं ना, तो आपका कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, कोई भी, चाहे क्वीन ऑफ वैंड्स हो, चाहे क्वीन ऑफ सोर्ड्स हो, है ना। तो यहाँ पर जो एनर्जीज आई हुई है queen of swords, queen of wands, तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो इस समय पर आपका पर्सन वादा नहीं निभा पा रहा, लेकिन कहीं ना कहीं रास्ते बना रहे हैं ईश्वर, जिससे कि आपका मिलन इनके साथ हो, ठीक है। तो फिर यहाँ पर राशियाँ देख लेते हैं। एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, Capricorn, Scorpio, Pisces, Libra, Gemini, Taurus and Aries, ये राशियां हैं। अल्फ़ाबेट है यहाँ पर HRKN है, SE है, LM है, Y है, NBE है, FDL है। तो ये है अल्फ़ाबेट यहाँ पर, और आपको राशियाँ भी मैंने बता दी हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप यहाँ बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है मुझे, और इस रेफरेंस मुझे दिखाई दे रहा है आपके पर्सन के साथ आपका रिश्ता मुझे काफ़ी अच्छा और काफ़ी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, और पास्ट का कनेक्शन भी आप लोगों के बीच में यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ये ना रात में सोने की जगह आपके बारे में सोचते हैं, मतलब मैं इनकी इतनी एनर्जीज को यहाँ पर देख रही हूँ, हर वक्त आपके पर्सन ना सिर्फ और सिर्फ आप ही के बारे में सोचते रहते ना। मतलब इतने दिनों से अगर वो नो कॉन्टैक्ट में उन्होंने आपको ब्लॉक किया है ना, तो आप ये समझ लो वो आपको देखना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपके सामने आना चाहते हैं। ये चीज़ मुझे दिख रही है। देखिए बॉटम ऑफ the card, भाई बॉटम ऑफ the card यहाँ पर कप्स में है, और एक फाइनली जो रिजल्ट मैं बताने जा रही हूँ कि 100% वो अपना वादा आपको निभाएंगे आपके साथ जो उन्होंने किए हैं।
हर कीमत पर। तो गाइज ये है reading, I hope so connect की होगी मेरी Reading. सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आगे आने वाले टाइम और पीरियड में मैं जैसी भी जितनी Reading डालूँ सारी Reading के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। So guys take care, bye bye.